हम आज पढ़ेंगे पृथ्वी और हमारा जीवन, ये सब्जेक्ट कक्षा 6 का। पाठ 1, हमारा-सौरमण्डल। रात में जब हम छत या किसी खुले स्थान से आकाश की ओर देखते हैं तो हमें अनेक चमकती हुई आकृतियां दिखाई देती हैं। ऐसी ये देखो, तारे, चंद्रमा चमक रहा है। इसमें चंद्रमा एवं तारे शामिल होते हैं। नगरों के तेज प्रकाश एवं प्रदूषण युक्त आसमान से दूर जाने पर ये आकृतियाँ अपेक्षाकृत अधिक स्पष्ट दिखाई देती हैं। तो शहरों में जहाँ पर बहुत भीड़ रहती है, गाड़ियाँ चलती है, वहाँ पॉल्यूशन प्रदूषण ज़्यादा रहता है, तो वहाँ आकाश साफ नहीं दिखाई देता। तो उस प्रदूषण से जब हम कहीं दूर जाएंगे जहाँ कम प्रदूषण होता है, तो वहाँ पे हमें आकाश ज़्यादा साफ दिखाई देगा। आपने सोचा तो होगा कि ये सब क्या है, इन्हें क्या कहते हैं, ये जो दिख रहे हैं ये सब क्या है, क्यों है, क्या कहते हैं इन्हें। पृथ्वी से आकाश में दिखाई देने वाली ये सभी आकृतियाँ आकाशीय पिंड या खगोलीय पिंड, सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं। तो ये जो हमें पृथ्वी से अपनी आंखों से आकाश में जो भी चीज़ें दिख रही हैं ये सब क्या है, आकाशीय पिंड हैं। आकाशीय पिंड, इनका दूसरा नाम क्या है, खगोलीय पिंड। इंग्लिश में इनको बोलते हैं सेलेस्टियल बॉडीज़ कहलाते हैं। इनमें सूर्य, चंद्रमा, तारे आदि शामिल हैं। तो सबसे ज़्यादा हम जो नाम जानते हैं वो ये तीन चीज़ों के सबसे ज़्यादा नाम जानते हैं। सूर्य होता है आकाश में, चंद्रमा होता है, तारे होते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं इनमें। तो ये क्या है, हमारे आकाशीय पिंड। आइए विचार करें। चंद्रमा युक्त रातों में तारे एवं अन्य आकाशीय पिंड कम स्पष्ट दिखाई देते हैं। सूर्य के अतिरिक्त अन्य आकाशीय पिंड दिन में क्यों नहीं दिखाई देते? आपने सोचा होगा कि जब रात में तो हमें चंद्रमा भी दिखता है, तारे भी दिखते हैं, लेकिन दिन में हमें सिर्फ सूर्य ही दिखता है, सूर्य के अलावा कुछ और क्यों नहीं दिखता? कभी-कभी प्रातः या सायंकाल में चंद्रमा हल्के रंग क्यों दिखाई देता है? कभी-कभी अपने बहुत सुबह, अर्ली इन the morning जब आप उठते हैं सुबह, तो आपने देखा होगा सूर्य निकलने से पहले चंद्रमा भी होता है। जैसे शाम को हमें छोटा सा चंद्रमा दिखाई देता है, जैसे सुबह सुबह, बहुत सुबह सुबह भी चंद्रमा होता है। क्या इसका कारण सूर्य अथवा चंद्रमा का तेज प्रकाश है? अब ऐसा क्यों होता है? क्यों, क्या इसका सूर्य या चंद्रमा का तेज प्रकाश के कारण ऐसा होता है कि हमें बहुत सुबह सुबह ही दिखाई देते हैं और रात में, और उसके बाद सीधे रात में तारे दिखाई देंगे और दिन में अब बस सूर्य ही दिखाई देता है?
रात के आकाश में टिमटिमाती हुई आकृतियों में तारे और अन्य आकाशीय पिंड शामिल हैं। अब तो रात में जो आकृतियाँ टिमटिमाती हैं, हम तो सबको तारे ही बोलते हैं, आकाश में देखते कि अरे तारे हैं, तो उनमें तारे भी होते हैं, तारों के अलावा अन्य आकाशीय पिंड भी शामिल होते हैं जो चमक रहे होते हैं। तारे गर्म गैसों से बने होते हैं। अब तारे कैसे होते हैं? गर्म गैसों से बने होते हैं। इनमें स्वयं द्वारा उत्पन्न प्रकाश एवं ऊष्मा होती है। अब इनमें स्वयं से ये प्रकाश और ऊष्मा उत्पन्न करते हैं क्योंकि ये गर्म गैसों से बने होते हैं। हमारे आकाश में अरबों तारे हैं। देखा अपने आकाश, पूरा आकाश तारों से भरा है, गिनती नहीं है कितने तारे हैं, अरबों तारे हैं। बहुत से तारे हमसे इतने ज़्यादा दूर हैं कि उन्हें हम बिना शक्तिशाली दूरबीन टेलीस्कोप के नहीं देख सकते। कुछ तारे तो इतनी ज़्यादा दूर हैं कि जब हम उसे दूरबीन से ना देखें तब तक वो हमें दिखते ही नहीं, हमें सिर्फ अपनी आंखों से नहीं दिखाई देते। हमारा सूर्य भी एक तारा है जो पृथ्वी के सबसे निकट है। तो हमारा जो सूर्य है ये भी एक तरह का तारा है और ये हमें दिखाई देते हैं क्योंकि ये पृथ्वी के बहुत निकट है। आइए विचार करें। आकाश में अनेक तारे हैं जो हमारे सूर्य से भी बड़े हैं, परंतु ये तारे चंद्रमा से भी छोटे एवं कम प्रकाशवान दिखाई देते हैं। क्यों? अब ये तो आपने पता है कि पढ़ा हमें कि सूर्य एक तारा है जो कि पृथ्वी के सबसे पास है और हमें कितना बड़ा सा तेज रोशनी वाला दिखाई देता है। पर अगर कुछ तारे ऐसे भी हैं जो सूर्य से भी बड़े हैं तो हमें वो बड़े बड़े क्यों नहीं दिखाई देते और वो छोटे से चंद्रमा से भी छोटे क्यों दिखाई देते हैं और कम प्रकाश वाले क्यों दिखाई देते हैं? क्या आपने सोचा है कभी ऐसा? आप नज़दीक के किसी वृक्ष को देखें। अब आप पास के किसी वृक्ष को चलो देख रहे हैं, तत्पश्चात उसी या उसके बड़े आकार के किसी दूर के वृक्ष को देखें। अब आपने पास में जो वृक्ष देखा है उसी प्रकार का आप वृक्ष दूर से दूर देखिए कि दूर वो वृक्ष कहाँ पे लगा हुआ है, उस दूसरे वृक्ष को देखिए उसी आकार के। देखने के बाद तुलना करें। दूर का वृक्ष समान या बड़े आकार का होने पर भी हमें दूरी के कारण छोटा दिखाई देता है। अब हमें जो सूर्य से भी बड़े तारे हैं वो हमें छोटे छोटे क्यों दिखाई दे रहे? क्यों? क्योंकि जैसे जो समान आकार का वृक्ष दूर है लेकिन हमें छोटा दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि उसकी दूरी के कारण। उसी प्रकार तारे हैं, भले ही वो सूर्य से बड़े हैं पर अपनी दूरी के कारण वो हमें छोटे दिखाई देते हैं। इसी प्रकार ऊंचे उड़ते हवाई जहाज एवं पंछियों के छोटा दिखने का पर भी विचार करें। अब ऊपर आसमान में पंछी और हवाई जहाज उड़ते ही छोटे क्यों दिखाई देते? इसलिए दिखाई देते हैं, भले ही अपने आकार में कितने भी बड़े हो लेकिन ये हमसे कितनी ऊंचाई पर उड़ रहे हैं, इसलिए हमें ये छोटे छोटे दिखाई देते हैं।
रात्रि के आकाश में हमें तारों के समूह द्वारा बनाए गए विभिन्न आकृतियाँ दिखाई देती हैं। इन्हें नक्षत्र मंडल कॉन्स्टेलेशन कहते हैं। अब देखा आपने, आकाश में हम देखने बैठते देखते बहुत सारे तारे हैं, फिर थोड़ी थोड़ी देर बाद हमें दिखता है कि अरे इन तारों ने तो मिलकर कोई आकृति बनाई है, कुछ बनाया है। तो ये जो आकृतियाँ बनाते हैं तारे मिलकर, इनको नक्षत्र मंडल कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं कॉन्स्टेलेशन। जैसे एक आपको सबसे ज़्यादा मालूम होगा, एक सप्तऋषि मंडल होता है जो आकाश में बनता है, सबसे ज़्यादा जाना गया मंडल है ये, ठीक है, सप्तऋषि मंडल। सप्तऋषि तारा मंडल के दो तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं। जो दो तारे हैं वो ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं। कैसे? यहाँ से गिनते हैं, ये देखिए ये सप्तऋषि बना है, ऐसा होता है सप्तऋषि, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, ये 7 हैं। तो ये नीचे के दो तारे जो हैं, अब हम इन दो तारों पे नज़र दिखाएं तो ये कहाँ तक ले जा रहे हैं हमें, ये देखिए यहाँ से हमें ये सीधे इस तारे की ओर ले जा रही है, तारा की तरह चमचमा रहा है, तो इस तारे की तरफ हमें संकेत कर रहे हैं। ये दो तारे फिर क्या हुए, इनको बोलेंगे संकेतक तारे। और हम जिस दिशा में ये हमें ले जा रही है, कौन सी दिशा है, उत्तर दिशा। उत्तर दिशा में हम देखेंगे जो चमकीला तारा, ये क्या दिखाई देगा, ये है हमारा ध्रुव तारा। आपने अपनी दादी माँ से ध्रुव तारे की कहानी ज़रूर सुनी होगी। ध्रुव तारा उत्तर दिशा में सदैव स्थिर दिखता है। तो आपको जब भी ध्रुव तारा देखना हो उत्तर दिशा में आप सप्तर्षि मंडल को देखिएगा। फिर नीचे के ये जो दो संकेतक तारे हैं, इनसे सीधी एक लाइन से आप देखिएगा तो आपको चमकीला एक तारा दिखेगा जो कि है ध्रुव तारा। खगोलविदों एस्ट्रोनॉमर्स के अनुसार आकाश में कुल 88 नक्षत्र मंडल हैं। तो एक तो ये हो गया, तो किस तरह कितने हैं मंडल, 88 मंडल हैं। इनमें से आसानी से पहचाने जाने वाले कुछ प्रमुख नक्षत्र मंडल हैं ओरियन, अरसा मेजर, इसको बिग बियर बोलते हैं, कैनिस मेजर, इसको ग्रेट डॉग बोलते हैं। इनका नाम इसलिए रखा कि इस शेप में दिखते हैं। कैनिस मेजर मतलब बड़े डॉग की तरह दिखते हैं, और ये अरसा मेजर ये बिग बियर की तरह दिखते हैं, भालू के जैसे दिखता है, तो इसलिए इसको स्मॉल में ये नाम दे दिया गया है दूसरा। बाकी इसका नाम अरसा मेजर है, ये कैनिस मेजर है। एवं स्मॉल बियर, जो स्मॉल बियर जैसा दिखता है वो क्या है, सप्तऋषि मंडल ये है। तो आसानी से हमें कौन कौन से दिखते हैं, small bear, Canis Major, Ursa Major और ओरियन। तो हमने स्मॉल बियर मतलब सप्तऋषि मंडल तो सबने देखा है। अब आज आकाश में जाकर ये Orion, Ursa Major, Canis Major ये आप ढूंढने की कोशिश करिएगा आपको कहाँ क्या दिख रहा है।
प्राचीन काल से ही सप्तऋषि मंडल एवं ध्रुव तारे की सहायता से उत्तर दिशा का निर्धारण किया जाता रहा है। अब पहले के ज़माने में हमें दिशाओं का नहीं अनुमान होता कि कहाँ कौन सी दिशा ढूंढे, तो उत्तर दिशा के सबसे सटीक उपाय था कि जहाँ भी भाई ध्रुव तारा है वो उत्तर दिशा है। तो ध्रुव तारा देखने के लिए अपना सप्तऋषि आपको देखना है, सप्तऋषि के दो संकेतक तारों से आपको ध्रुव तारा देखना है। तो जो दिशा वो है वो उत्तर दिशा है, आपको उसी दिशा में जाना है, वो उत्तर दिशा है। तो ये इस तरह से उत्तर दिशा निकालते आ रहे हैं हजारों वर्षों से, प्राचीन काल से ही। अब बात करते हैं हम अपने सौर मंडल की। सौर मंडल मतलब जो हमारा सोलर सिस्टम है। सूर्य, 8 ग्रह, इन ग्रहों के उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, पुच्छल तारा एवं उल्का पिंड मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। तो आपको अपना सोलर सिस्टम के बारे में पता लगे कि आपका सोलर सिस्टम कैसे बनता है, मतलब सोलर सिस्टम में क्या क्या होता है। आपको सौर मंडल से तो आप सीधा सूर्य समझते कि सिर्फ सूर्य नहीं है, सूर्य के अलावा क्या क्या है हमारा सूर्य है। उसके बाद आपने ग्रह पढ़े होंगे, कितने ग्रह होते हैं हमारे, तो 8 ग्रह हैं प्लस सूर्य, 8 ग्रह सूर्य, और इन ग्रहों के भी जो उपग्रह हैं वो, उसके अलावा कुछ खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, पुच्छल तारा एवं उल्का पिंड, ये सब मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। इसे हम सौर परिवार भी कहते हैं। अब इस मंडल को हम क्या कहेंगे? सौर परिवार, सोलर फैमिली, क्योंकि सौर परिवार का मुखिया सूर्य है, क्योंकि इसका मुखिया जो है मेन वो सूर्य है, इसलिए इसको सोलर फैमिली, सौर परिवार कहेंगे। यह हमारे सौर मंडल के केंद्र में स्थित है। क्यों मुखिया है? क्योंकि यह सूर्य जो है सौर मंडल के केंद्र में स्थित है, मतलब बीच में, सारी सारी चीज़ें आसपास है और ये सेंटर में आता है, बीच में आता है। सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल यानी खिंचाव के प्रभाव के कारण सौर परिवार के अन्य सभी सदस्य सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते रहते हैं। तो जो सूर्य से खिंचाव मिलता है उस खिंचाव के कारण जितने भी अलग सदस्य हैं सौर परिवार के, वो सारे सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करते रहते हैं। आगे हम सूर्य और बाकी ग्रहों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।